आज इस वीडियो में बात हम लोग करेंगे क्लीन और cleanly के यूज़ के बारे में। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के लिए, तो बढ़िया से समझिएगा। देखिए, बात करें क्लीन की तो कैटेगरी से आपका है एडजेक्टिव। क्या है? एडजेक्टिव। तो क्या इसका मीनिंग निकलता है? साफ, स्वच्छ, नवीन, निर्दोष, पवित्र के अर्थ में। सेंटेंसेस को समझते हैं। I have a clean paper, मेरे पास एक नया पेपर है। He leads a clean life, वह एक पवित्र जीवन जीता है। We should breathe in clean air, हम लोग स्वच्छ हवा में सांस लेते हैं। क्लीन योर टीथ डेली, यहाँ पे क्लीन का अर्थ आपका साफ करना का सेंस में हो गया कि प्रतिदिन दांत साफ करो। और क्लीन बिल्कुल के अर्थ में भी होता है। I clean forget your name, मैं आपका नाम बिल्कुल भूल गया हूँ। तो ये आपका हो गया क्लीन का यूज एडजेक्टिव के रूप में, साफ, स्वच्छ, नवीन, निर्दोष, पवित्र के अर्थ में और बिल्कुल के अर्थ में। अब बात करते हैं cleanly, एडवर्ब है। ये आपका क्या है? एडवर्ब, साफ साफ, तेजी से, साफ सुथरा। Cleanly के यूज के बारे में समझते हैं। आई राइट cleanly, मैं साफ साफ लिखता हूँ। He caught the ball cleanly, वह तेजी से बॉल पकड़ा। स्वभाव से साफ सुथरा के सेंस में भी क्लीन का यूज नहीं, cleanly का यूज होता है। Are cats cleanly animals. Clean आपका हो गया एडजेक्टिव के रूप में और cleanly हो गया एडवर्ब के रूप में। तो इसे आप एक कॉपी में अच्छी तरह से नोट कर लीजिएगा और जब भी समय मिले तो दोस्तों को ज़रूर शेयर कीजिएगा। ओके, धन्यवाद।